हाव रुफीक्स सैंसंग स्टार्ट टू ऑटो रिस्टार्ट आफ्टर अफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके जो डिवाइस से उसमें आफ्टर अपडेट के बाद आपके से इस प्रॉब्लम को सॉल्ट कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर डोस्तों मैं आपको इसी करिगारिंग पर सॉलुशन बताने वाला हूं ठीक है वीडियो को आन तक देखेगा दोस्तों जो भी सॉलुशन में आपको बताने वाला हूं जिस तरीका वी सॉलुशन मैं आपको आपको फूव करना है किविकि दोस्तों यहाँ पर रिस्टार्ट होने का कई सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं यहाँ पर फूब कप है कि अपडेट के लिए प्रॉब्लम आया हुए उसके लिए दोस्तों वीडियो आन तक देखना होगा सारे साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक आ अपडेट के बाद तो आप यहाँ पर सबसे पहले रिसेंट बटन पर क्लिक करें सारे एप को एक बार सबसे पहले क्लोज कर दीजिए क्लोज करने के बाद अपने सिम ट्रे को बाहर पर निकालके आप अच्छे से अपना सिम कार्ट मेमरी कार्ट जो भी आपने एट क्या और insert कर दीजे, ठीक है, उसके बार mobile को एक बार restart कीजे, restart करने के बाद, check करके देखे, तोरे दिर mobile को use भी कीजे, ठीक है, heavy use नहीं करने, बस ऐसे use करेए, देखे कि अगर आपको problem दुबारा से create होते हैं, या नहीं होते हैं, अगर problem दुबारा से आ रहा है, तो आपको solution करना ह रहा है, तो आप इसे भी use कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर, update के बाद, यहाँ पर auto restart का issue हो रहा है, तो आप यहाँ पर यह भी कर सकते हैं, आप अपने mobile के setting पर जाके अपनी storage को चेक कीजे, अगर आपका storage almost consume हो चुका है, तब भी दोस्तों प्रोब्ल के लिए long high gaming करते हैं, तब भी दोस्तों problem हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर overuse का भी auto restart problem ही, create होता है हमारे device में, ठीक है, और दोस्तों आपने mobile पे bed applications वगरा है, उनको delete कीजे, ठीक है, क्योंकि दोस्तों bed applications पे problems कई सरे आते हैं, सारे साथ अगर आपके mobile पे unused application भी ब तुरा-थुरा करके, applications को भी remove करना है, अपने mobile से space को भी clean up करना है, एन दिन दोस्तों mobile को restart करके चेक कीजे, अगर दोस्तों आपके mobile space already full है, तो आप उसको कम से कम 40% space यहाँ पे दीजिए, ठीक है, उसके बाद चेक करके देखे, आपका जो issue है, यहाँ पे solved हो जाना चाहि अगर solve होता है, ठीक है, अगर उसके बाद भी problem आ रहा है, तो आप दोस्तों आपने mobile के general management पे जाए, reset के option पे click करे, reset all setting पर जाके reset setting पर click कीजे, और अपना mobile pattern या फिर password pin भर दीजिए, ठीक है, उसके बाद आपके सारे setting reset हो जागा, indent, recheck करके देखे, अगर problem solve हो जाता है, अगर उसके बाद भी दोस्तों problem आ रहा है, तो आपके पास दोस्तों last solution बज जाते हैं, और वो ही दोस्तों factory data reset, ठीक है, यहाँ पे है, तो same setting आपको follow करना है, जैसे कि आपे general management, reset and then factory reset, ठीक है, तो factory reset में जाके दोस्तों आपको सारे के सारे phone जो है, उसको ही format कर देना है, उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका जो problem है यहाँ पे कैसे solve हो जाते हैं, ठीक है, तो इतना solution अगर आप कर लोगे, तो दोस्तों आपका problem definitely solve हो जागा, और दोस्तों factory reset करने के बाद आपको high gaming नहीं करना है, अगर आप करते हैं, तो वो आपको छोड़ना होगा, ठीक है कुछ दिन के लिए सारे साथ mobile को दोस्तों आप यहाँ पे use तो कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ज्यादा overuse आपको नहीं करना है, ठीक है, तो ऐसा करके दोस्तों देरे देरे जो है आपका problem भी fix हो जाएगा, उसके बाद अगर आपको gaming बगरा भी करना है, तो अभी आप कर सक करते हैं, तो उम्हेद करते हैं दोस्तों, वीडियो आपको पसने होगा, thanks for watching.